किन बातों का ध्यान रखेंगे जब पुलिस अधिकारी आपको Arrest करके hospital ले जाए और वहां पे आपकी MLC बनाई जाती है। doctor साहब आपकी MLC बनाते हैं और अगर MLC में वो सारी बातें इंक्लूड नहीं है, मेंशन नहीं है जो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी, तो इस तरह के MLC को आप court में चैलेंज कर सकते हैं। नमस्कार भारत, मैं हूं Advocate Anita Verma. जब पुलिस अधिकारी आपको Arrest करके hospital लेके जाए तो doctor साहब MLC बनाते हुए काफी चीजें उसमें मेंशन करते हैं। सबसे पहले वो आपका नाम लिखते हैं, पता लिखते हैं, किस टाइम पर आप hospital पहुंचे हैं वो टाइम लिखते हैं, कौन आपको hospital लेके गया है उस बंदे का नाम लिखते हैं और आपके साथ और कौन है, अगर आपका कोई फैमिली पर्सन है, आपका कोई फ्रेंड है, उसका भी नाम लिखा जा सकता है। उस टाइम आपकी कंडीशन क्या थी, आपका बीपी क्या था और हार्ट बीट क्या थी, ये सब भी मेंशन किया जाता है। आपकी बॉडी पर कितने मार्क है वो सब भी मेंशन किया जाता है। आपको कहीं पर चोट लगी है किसी इंसिडेंट में तो वो injury, वो चोट किस तरह की है और किस तरह के वेपन से आपको वो पहुंची है, किस तरह के वेपन से आपको वो लगी है, वो भी doctor साहब बड़ा क्लियरली MLC के अंदर लिखते हैं। doctor साहब उसमें यह भी लिखते हैं कि किस समय पे आपका examination शुरू हुआ और किस समय पे आपका examination कंक्लूड हुआ, मतलब एंड हुआ। आप सभी लोगों को ये नहीं पता कि जब आपको hospital ले जाया जाता है तो आप अपनी MLC की मांग doctor साहब से फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं और आप लोगों को अपनी MLC अगर आज से पहले आप लोगों ने नहीं मांगी है तो आज के बाद किसी की भी अगर MLC होती है hospital में किसी भी केस में, आप उसकी मांग करें, सो that आपको ये पता हो कि MLC के अंदर ये सारी चीजें लिखी हैं या नहीं लिखी हैं। लास्ट में doctor साहब अपना एक ओपिनियन लिखते हैं उसके अंदर, MLC के अंदर, कि वो क्या समझते हैं, क्या लगता है उनको कि जो चोट आपको लगी है वो किस तरह, किस टाइम पे लगी है और किस तरह के वेपन से लगी है। तो उनका ओपिनियन बहुत मैटर करता है court Cases को डील करने में, सॉल्व करने में। doctor साहब को अक्सर court बुलाती भी है, उनका crossexamination भी होता है। अपने crossexamination के टाइम पे doctor साहब अपने ओपिनियन के बारे में बताते हैं जो वकील साहब उनसे क्वेश्चन पूछते हैं। तो इस तरह से MLC जब हमारी हो रही है, हमें इन सारी बातों का ध्यान रखना है। अगर MLC में ये सारी बातें मेंशन नहीं की गई हैं जो मैंने अभी आपको बताई है, तो इस तरह के MLC को आप चैलेंज कर सकते हैं court के अंदर। Thank you so much for watching this video. I hope मेरी ये लीगल जानकारी आप लोगों की हेल्प करेगी। अगर मेरी लीगल असिस्टेंस आप लोगों को लगे तो आप मेरे से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और मेरे से मेरे चैम्बर में आके मिल भी सकते हैं।